ठीक है। देखिए, आप जो चीज कर रहे हैं वो हैक कहते हैं उसको, अंग्रेजी में एक वर्ड यूज करते हैं, कहते हैं हैक। हैक ना ट्रीटमेंट नहीं होता। <laughs> आप ट्रीटमेंट नहीं कर रहे हो अपने बॉडी में, थोड़ा हैक इस्तेमाल कर रहे हो, यानी एक थोड़ा सा सपोर्ट दे दिया तो थोड़े समय के लिए आपके बॉडी को हेल्प मिल सकती है इस चीजों से। किसी भी मेडिसिन से अगर आप कॉन्स्टिपेशन रिलीव करेंगे तो कॉन्स्टिपेशन तो रिलीव हो जाएगा, यानी बावल तो एम्प्टी हो जाएगा, खाली हो जाएगा, मगर जो कॉन्स्टिपेशन जिस वजह से है वो तो ठीक नहीं होगी, वो ठीक नहीं होगी। अच्छा, कॉन्स्टिपेशन अगर किसी इंसान के शरीर में आ जाता है, मैं दो तीन फैक्टर आपको बता देता हूं उसकी वजह से आता है। जब भी आपके ऊपर किसी तरीके का भी रिस्क आएगा, चाहे वो मेंटल स्ट्रेस हो, चाहे वो फिजिकल स्ट्रेस हो, इन टर्म्स ऑफ डिजीज, किसी को डायबिटीज है, किसी को और दूसरी इश्यूज हैं, थायराइड है, तो ऐसे केसेस में किसी को ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज का कोई इशू है, किडनी का कोई प्रॉब्लम है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, तो आप देखेंगे कि कॉन्स्टिपेशन एक ऐसी चीज है जो सबसे पहले आती है। अच्छा, इसके बाद, इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन किस वजह से आ सकता है? सीजन की वजह से भी कॉन्स्टिपेशन आता है, खास करके जो रेनी सीजन होता है उसमें वात विकार काफी आता है, तो कॉन्स्टिपेशन आने के चांस होते हैं। इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन क्यों आएगा? अगर आपके बॉडी का रिलैक्सेशन एबिलिटी अच्छी नहीं है, बॉडी अपने आप को रिलैक्स नहीं कर पाता, तो भी आपको कॉन्स्टिपेशन आएगा। ठीक है, चौथी चीज क्या हो सकती है? आपके बॉडी के फंडामेंटल स्ट्रेंथ फैक्टर्स ठीक नहीं है, कमजोरी आ जाती है अगर शरीर में, और शरीर में एब्जॉर्प्शन कम होता है चीजों का, एब्जॉर्प्शन अगर कम है, मेटाबॉलिज्म अगर वीक है, तो भी बॉडी अपने आप को बचाने के लिए कॉन्स्टिपेशन लेके आता है। अच्छा, एक एक करके देखते हैं इसमें इसको कैसे ठीक किया जा सकता है। मैं फंडामेंटल कॉज को ठीक करने की बात कर रहा हूं, हैक्स तो आप कोई भी यूज करो, है ना। विरेचन गोलिका खा रहे हैं, हरित की चूर्ण आप खा रहे हैं, त्रिफला खा रहे हैं, कायम चूर्ण खा रहे हैं, या इस तरीके से इच्छा वेदी रस खा लिया, ये सब गोल की भूसी ले ली, या कोई और मेडिसिन आप ले रहे हैं कॉन्स्टिपेशन को रिलीव करने के लिए, वो बेसिकली सपोर्टिव है, कॉन्स्टिपेशन को मूल तरीके से, रूट रीजन से नहीं निकाल सकता। अब जरा इसको ध्यान से सुनिए, एक और चीज मैं आपको बता रहा हूं, लॉन्ग टर्म कॉन्स्टिपेशन किसी के लिए भी अच्छा नहीं होता, क्योंकि आपके शरीर में लॉन्ग टर्म कॉन्स्टिपेशन होने के कारण ब्रेन में डैमेज होगा, जिसको हम पार्किंसन के नाम से भी जानते हैं, न्यूरो डिजेनरेशन फिर एकदम से एग्रेवेट हो जाएगा।
तो लॉन्ग टर्म कॉन्स्टिपेशन ये एक अच्छी बात नहीं है, इसको हमारे को हैंडल करना ही चाहिए। गर्म पानी पियेंगे या इस तरीके का कोई मेडिसिन लेंगे, थोड़ा चलेंगे तो उससे आपको थोड़ा फायदा होता है, बट मूलभूत रूप से आपके शरीर की इन शक्तियों को, मेटाबॉलिक स्ट्रेंथ को, टॉलरेंस को, ठीक है, रिलैक्सेशन एबिलिटी को, ये आपको बढ़ाना ही पड़ेगा, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। कैसे बढ़ाएँगे जरा इसको समझते हैं। कॉन्स्टिपेशन को एक सिंपल तरीके से भी समझ सकते हैं, नीचे से कोई मटेरियल नीचे की तरफ फ्लो नहीं कर रहा, बहुत आसान भाषा में समझ सकते हैं। यानी कि जो नीचे की तरफ फ्लो करने की स्ट्रेंथ होती है उसे अपान स्ट्रेंथ कहते हैं, अपान शक्ति कहते हैं। अगर आपकी अपान शक्ति कमजोर हो गई तो भी कॉन्स्टिपेशन आ जाएगा, सीधी सी भाषा। अपान शक्ति नीचे की ओर पुश करना, हमेशा इनहेलेशन कैपेसिटी आपके बॉडी की, उसकी वजह से अपान शक्ति होती है। तो पहली बात, इनहेलेशन की कैपेसिटी आपके बॉडी को बढ़ाना पड़ेगा। दूसरा, मेटाबॉलिज्म बढ़ा, बढ़ाना पड़ेगा। मेटाबॉलिज्म का मतलब होता है जितना लंबा आप इनहेल कर सकते हैं उससे कम से कम चार गुना ज्यादा आप होल्ड कर सकते हैं। अगर ये आप ये स्ट्रेंथ बढ़ाएँ कि जितनी भी इनहेलेशन कर सकें उससे फोर टाइम्स मोर आप आराम से होल्ड कर सकें। जैसे 10 सेकंड का इनहेल करते हैं तो 40 सेकंड का आराम से आपको होल्ड करने की शक्ति होनी चाहिए, तभी आपके बॉडी में भोजन का इस्तेमाल अच्छे से होगा, मेटाबॉलिज्म अच्छा होगा। तीसरा बात, तीसरी, तीसरा फैक्टर, रिलैक्सेशन एबिलिटी। अपने शरीर को ढीला छोड़ने की शक्ति होनी चाहिए। यानी रिस्क आता है तो अपने शरीर को आप टाइट करते हो, बार बार रिस्क आएगा तो बार बार टाइट करोगे, इसे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है। जैसे जब भी, जब भी आप मेडिसिन खाते हो आपका शरीर रिस्क में आता है, तो आपने बचपन से मेडिसिन खाया तो आपका मेटाबॉलिज्म खराब हो गया। मेडिसिन जो भी बचपन से खाएगा और हर बीमारी के लिए खाएगा उस इंसान को क्रॉनिक डिजीज होने से कोई भी रोक नहीं सकता। Diabetes, thyroid, blood pressure, heart disease, auto immune disorder, cancer, ये सारी चीजें इसलिए हो रही हैं क्योंकि आप शरीर के कामकाज में दखल अंदाजी कर रहे हो। जिस तरीके से पेट्रोल की गाड़ी में डीजल आप नहीं डाल सकते, उसी तरीके से अपने शरीर में आप केमिकल नहीं डाल सकते क्योंकि ये उसके लिए डिजाइन नहीं हुआ। तो मेटाबॉलिज्म अच्छा करना। तीसरा, रिलैक्सेशन एबिलिटी कैसे अच्छा करेंगे, इसका फॉर्मूला दे देता हूं, one is to four is to two. अगर ये प्रैक्टिस किया जाए आपकी कैपेसिटी के हिसाब से, जैसे मैंने बताया 10 सेकंड का इनहेलेशन, 40 सेकंड का होल्ड, 20 सेकंड का एक्सहेलेशन, अभी तो हम 40 सेकंड होल्ड में ही अटके हुए हैं, उसके बाद अगर 20 सेकंड का एक्सहेल कर पाए तब आपका उदान शक्ति अच्छी होगी या रिलैक्सेशन एबिलिटी अच्छी होगी। तो रिलैक्सेशन एबिलिटी को जैसे ही बढ़ाएँगे आपका कॉन्स्टिपेशन रिलीव होगा। इसीलिए कई लोग सिगरेट पीते हैं, बीड़ी पीते हैं या चाय पीते हैं, कॉफी पीते हैं अपने कॉन्स्टिपेशन को रिलीव करने के लिए। उससे शरीर ढीला होता है और कॉन्स्टिपेशन मतलब बावल मूवमेंट आ जाता है। मगर वो तो फिर सपोर्ट वाला हिसाब हो गया। तो आपको कुंभक प्रैक्टिस करके ये तीन चीज फंडामेंटली ये तीन चीजें, और चौथी चीज है टॉलरेंस, अपने शरीर की झेलने की क्षमता अगर बढ़ा देंगे तो बहुत जल्दी स्ट्रेस नहीं होगा शरीर को। स्ट्रेस नहीं होगा तो इसका इम्यून सिस्टम प्रॉपर वर्क करेगा। इम्यून सिस्टम प्रॉपर वर्क करेगा तो आप देखेंगे कि आपके शरीर में ईज रहेगा, आराम रहेगा, सारे ऑर्गन ठीक से फंक्शन कर। तो एक छोटा सा कॉन्स्टिपेशन, मगर देखिए इसके पीछे कितने सारे कारण। तो केवल एक हैक से कॉन्स्टिपेशन को रिलीव नहीं किया जा सकता, इट इज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल. कुछ समय के लिए रिलीव हो सकता है। अगर आपके शरीर शारीरिक शक्ति बरकरार है तो हैक्स भी काम कर जाते हैं, लेकिन असल में हैक्स ट्रीटमेंट नहीं होता।